हेलो बच्चों, नमस्कार। आप सभी बच्चों का DEV CLASSES में स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे बायोलॉजी के बारे में। बायोलॉजी का दूसरा अध्याय यानी जो पाँचवें से स्टार्ट होता है, पाँचवा, छठवां, सातवां। तो पांचवा हम आपको पहले वीडियो के माध्यम से बता दिए हैं, केमिस्ट्री के भी सारे लेसन पहले बता दिए हैं। अभी हमारा छठवां अध्याय है बायोलॉजी का, यानी दूसरा अध्याय ऊतक। पहला क्या था? जीवन की मौलिक इकाई। जीवन की मौलिक इकाइयों के बारे में पढ़ना था, कोशिकाओं के बारे में। अब दूसरा जो है ऊतक, यानी ऊतक क्या है, कहाँ, क्यों, कि, किस लिए पाए जाते हैं, इनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं। पहला नंबर तो हम सिर्फ यही देखेंगे कि ऊतक क्या है, ऊतक की परिभाषा क्या होती है। वो पहला प्रश्न है, ऊतक को परिभाषित करें। कोशिकाओं का वह समूह जो कोशिकाएं पाई जाती हैं, उनका कोशिकाओं का वह समूह जो संरचना में समान होती है, यानी जो कोशिकाओं का वह समूह होता है जिनकी संरचनाएं समान होती हैं, लेकिन कार्य एक साथ मिलकर, किसी कार्य को एक साथ मिलकर संपन्न करती हैं, वह क्या कहलाता है? ऊतक कहलाता है। क्या कहलाएगा? ऊतक कहलाएगा। अगला है हम आगे इसी में, जैसे कि रक्त, फ्लोएम पेशी आदि ऊतक के उदाहरण हैं। अगला है हमारा दूसरा नंबर, कितने प्रकार के तत्व मिलकर जाइलम ऊतक का निर्माण करते हैं, उनके नाम बताइए। इसमें जाइलम ऊतक पाया जाता है, जो तुमने पूछ रहे कितने प्रकार के तत्व मिलते हैं, यानी अवयव मिलते हैं। इसमें चार प्रकार के, जैसे कि वाहिनिकाएं ट्रैकिड यानी मृत लंबी नली के समान होती हैं, जिनसे होकर खनिज लवण और जल ऊपर की ओर प्रवाहित होते हैं। अगला है वाहिकाएं मृत संकरी नली के समान होती हैं। वाहिकाएं जो होती हैं तो सक्रिय मतलब मरी हुई सक्रिय मृत सक्रिय नली के समान होती हैं। जाइलम पैरेन्काइमा सजीव पैरेन्काइमा अधिकता में होते हैं। जाइलम रेशे यानी कष्ट तंतु मृत लंबे तथा नुकीले होते हैं और क्या करते हैं, मजबूती प्रदान करते हैं। ये बने हुए आपके चित्र क्या करते हैं ये, यानी ट्रैकिड वाहिका जाइलम जाइलम पैरेन्काइमा प्रदान करते हैं। छठवां नंबर, सॉरी तीसरा नंबर है अब हमारा, पौधों में सरल ऊतक और जटिल ऊतक से किस प्रकार भिन्न है, यानी अंतर पूछ रहा है सरल और जटिल ऊतक में। सरल ऊतक एक ही प्रकार की कोशिकाओं से बने होते हैं। क्या होते हैं सरल ऊतक? एक ही प्रकार की कोशिकाओं से बने होते हैं, देखने में एक जैसे लगते हैं। इनमें जीवित कोशिकाएं होती हैं तथा कोशिका भित्ति पतली होती है, जैसे पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा आदि। जटिल ऊतक जो होते हैं वो देखने में अधिक प्रकार की कोशिकाओं के द्वारा बने होते हैं, यानी अधिक प्रकार की कोशिकाओं के द्वारा बने होते हैं जो समरूप कार्य करते हैं। इनमें अधिकतर कोशिकाएं मृत हो जाती हैं, यानी जो समरूप कार्य करते हैं क्या करते हैं, उनकी अधिकतर कोशिकाएं मृत हो जाती हैं और कोशिका भित्ति मोटी हो जाती है, जैसे कि जाइलम, फ्लोएम आदि।
अगला प्रश्न है, कोशिका भित्ति के आधार पर पैरेन्काइमा, क्लोरेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, यानी जो ये तीनों सरल ऊतक के भाग पाए जाते हैं, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, भेद बीच के, इनके बीच भेद स्पष्ट करें, यानी अंतर स्पष्ट करें, भेद, विभेद, तुलना, अंतर, ये सब एक चीज होती है। जैसे पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा तीनों चीज में क्या अंतर है। पहला देखेंगे हम पैरेन्काइमा के बारे में। पैरेन्काइमा में क्या होता है? गोल सजीव तथा पतली कोशिका भित्ति वाली कोशिकाओं से बने होते हैं। पैरेन्काइमा क्या होते हैं? गोल सजीव और पतली कोशिका भित्ति वाली कोशिकाओं से बने होते हैं। और कॉलेनकाइमा जो होते हैं वो बहुभुजी सजीव कोशिकाओं के द्वारा बना होता है। स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है? यह मोटी भित्ति वाला मृत कोशिकाओं के द्वारा बना होता है। दूसरा है ऊतक अंतराकोशिकीय स्थान पर पाए जाते हैं, इसमें नहीं पाए जाते हैं। कॉलेनकाइमा अंतराकोशिकीय स्थान नहीं पाए जाते हैं, लेकिन स्क्लेरेन्काइमा में अंतराकोशिकीय स्थान नहीं होते। दोनों में, कॉलेनकाइमा में और स्क्लेरेन्काइमा अंतरकोशिकीय स्थान नहीं होते। पैरेन्काइमा में क्या होते हैं? पाए जाते हैं। तीसरा नंबर है कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। पैरेन्काइमा में जो कोशिका भित्ति पाई जाती है वो किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। और कॉलेनकाइमा में जो कोशिका भित्ति है वो पेक्टिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? पेक्टिन की। लेकिन स्क्लेरेन्काइमा में लिग्निन की, तीनों की अलग अलग। स्क्लेरेन्काइमा में लिग्निन की बनी होती है और कॉलेनकाइमा में पेक्टिन की, पैरेन्काइमा में सेलुलोज की बनी होती है। अगला है अधिकतर कोमल स्थानों पर पाई जाती हैं, जैसे फूल, पत्ती, हरा तना, फल आदि। यानी जो ये पाई जाती हैं तो अधिकतर कई फूल, पत्ती, हरे तना, फल में पाई जाती हैं। और कॉलेनकाइमा में कोशिका, कॉलेनकाइमा है तो शाखाओं तथा हरे तनों पर पाई जाती है, शाखाओं तथा हरे तनों पर पाई जाती हैं। स्क्लेरेन्काइमा जो है वो अंदर काष्ठ में पाए जाते हैं। किसमें? अंदर काष्ठ में। अगला है भोजन संग्रह तथा प्रकाश संश्लेषण का कार्य करते हैं। पैरेन्काइमा जो है तो भोजन का संग्रह तथा प्रकाश संश्लेषण का कार्य करते हैं। और कॉलेनकाइमा है जो तो लचीलापन प्रदान करते हैं। क्या प्रदान करते हैं ये? लचीलापन प्रदान करते हैं कॉलेनकाइमा, यानी कोमलता प्रदान करते हैं। लचीलापन का मतलब होता है कोमलता, बहुत नर्म मुलायम होते हैं, प्रदान करते हैं। और ये प्रकाश संश्लेषण का कार्य करते हैं कॉलेनकाइमा। और स्क्लेरेन्काइमा है जो तो मजबूती प्रदान करते हैं। क्या प्रदान करेंगे? मजबूती। जैसे कि पूछ लिया नारियल का रेशा क्या होता है हमारा? मजबूत होता है, कठोर होता है। जो कठोर चीजें होती हैं उनमें से कौन सा पाया जाता है? स्क्लेरेन्काइमा पाया जाता है।
रंध्र के क्या कार्य हैं? रंध्र के कार्य पूछ रहा है। वायुमंडल गैसों का आदान प्रदान करते हैं। रंध्र क्या करते हैं? वायुमंडल से गैसों का आदान प्रदान करते हैं और वाष्पोत्सर्जन द्वारा पौधों के अतिरिक्त जल में मुक्ति दिलाते हैं। वाष्पोत्सर्जन के द्वारा पौधों को क्या करते हैं? जल से मुक्ति दिलाते हैं। अगला है, यदि बच्चों आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करिए ताकि सभी बच्चे इस वीडियो का लाभ उठा सकें। जो बच्चे कोचिंग नहीं कर पाते हैं, स्कूल नहीं जा पाते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से वो पूरी तैयारी कर सकते हैं। अगला है, तीनों तीन प्रकार की पेशियाँ होती हैं। तीनों प्रकार की पेशियों में अंतर स्पष्ट करना है, जैसे कि रेखित पेशी, चिकनी पेशी और कार्डिक पेशी। रेखित पेशी क्या है और चिकनी पेशी तीनों का चित्र चित्र से बनाकर अंतर स्पष्ट करना चित्र बने हुए हैं। देखना पहले नंबर और दूसरे नंबर में। इनकी शाखा क्या होती है? लंबी भी है, बेलनाकार है, बहुत सा तथा शाखा रहित होती है। शाखा नहीं, इनमें ज़्यादा ज़्यादा निकली, शाखा रहित होती है। और चिकनी पेशी है जो इसमें चित्रों से हमें समझना है। चित्र जैसे तीनों चित्र बने हुए हैं, आप देखिए इन्हीं के अनुसार तीनों में अंतर निकल आएगा। तीनों के चित्र एक जैसे हैं, नहीं है ना, तो तीनों से अंतर निकल आएगा। जैसे कि इसमें चित्र पहले नंबर में हमने आपको चित्र दिखा दिया है। दूसरा नंबर क्या होगा इसका चित्र देखिए, इसका आकार कैसे होगा। लंबी है, बेलनाकार है, यानी बेलन की तरह गोल गोल है और शाखा रहित इनमें चारों तरफ़ शाखाएँ भी नहीं हैं। और चिकनी पेशी क्या है, लंबी तथा नुकीले सिरे वाली होती है, यानी क्या है, लंबी तो है लेकिन इनके नुकीले सिरे भी निकले हुए हैं। और ये कार्डिक पेशी क्या है, छोटे हैं, यानी छोटी भी है, बेलनाकार तथा चपटे सिरे होते हैं। बेलनाकार होती है और जो सिराएँ होती है उनकी चपटी सी होती है। दूसरा अगला नंबर है, बहुकेंद्रीय परिधीय केंद्रक होता है, यानी बहुत सारी केंद्रकीय वाला परिधीय केंद्रक होता है। इसमें इसमें एक केंद्रकीय केंद्रक बीच में स्थापित होता है। कार्डिक पेशी में एक केंद्रकीय तथा केंद्रक बीच में होता है। अगला नंबर है चौथा नंबर, इसमें ये हल्के गहरे रंग की धारियां होती हैं। इसमें क्या होती है, हल्के गहरे रंग की दिख रही हैं आपको लाइन लाइन सी, तो धारियां होती हैं हल्के गहरे रंग की जो है वो धारियां होती हैं। और इसमें धारियां नहीं होती हैं, इसमें भी धारियां होती हैं। अगला है ऐच्छिक पेशी ऊतक। रेखित पेशी हैं जो, इन्हें ऐच्छिक पेशी ऊतक भी कहते हैं और चिकनी पेशी को अनैच्छिक कहते हैं और कार्डिक पेशी को भी अनैच्छिक पेशी ऊतक कहते हैं। रेखित पेशी होती हैं जो तो जल्दी थक जाती हैं और चिकनी पेशी नहीं थकते हैं जल्दी, और कार्डिक पेशी हैं जो तो कभी नहीं थकते हैं।
अगले नंबर है छठवां नंबर, सातवां नंबर, संकुचन तेज़ी से होता है। रेखित पेशियों में संकुचन क्या होता है? तेज़ी से होता है। और चिकनी पेशियों में संकुचन धीरे धीरे होता है। कार्डिक पेशी में जो संकुचन होता है वो लयबद्ध हो, लयबद्ध द्वारा होता है, यानी एक तरीके से लय द्वारा होता है। अगला है कंकाल से जुड़ी रहती है। ये जो पेशी होती है वो किससे जुड़ी होती है? कं, कंकाल से जुड़ी होती है। चिकनी पेशी है आंतरिक अंगों की दीवारों में होती है। जो चिकनी पेशियाँ पाई जाती हैं वो आंतरिक आंतरिक अंगों की दीवारों में होती हैं। कार्डिक पेशी है वह हृदय की दीवारों में होती है। कार्डिक पेशी किसकी दीवारों में होती है? हृदय की दीवारों में होती है। अगला है सातवां नंबर, कार्डिक यानी हृदय पेशी का विशेष कार्य क्या है? कार्डिक यानी हृदय पेशी का विशेष कार्य क्या होगा? कार्डिक यानी हृदय पेशी का विशेष कार्य लयबद्ध होकर, यानी एक तरीके से लय के द्वारा कार्य करना, जीवन भर प्रसार एवं संकुचन करना होता है ताकि रक्त हृदय से पूरे शरीर में पहुंच सके। इनका रुकना जीवन का अंत समझा जाता है। जब ये कार्डिक यानी हृदय की पेशियां रुक जाती हैं तो ब्लड का सर्कुलेशन रुक जाता है, जिसके कारण लोगों की मृत्यु हो जाती है। तो इनका रुक, रुकना क्या माना जाता है? जीवन का अंत समझा जाता है। अंत का मतलब मृत्यु हो जाती है। जैसे कार्डिक पेशी किसमें पाई जाती है? हृदय में, जिससे हृदय के द्वारा पूरे शरीर में ब्लड का संचार यानी खून का संचार होता है। अगला प्रश्न है, रेखित अरेखित कार्डिक यानी तीनों पेशियों के शरीर में स्थान, कार्य स्थान के आधार पर अंतर स्पष्ट करना, यानी कहाँ का स्थान है और अंतर क्या है। रेखित पेशी होती है, ऐच्छिक पेशी होती है, अरेखित, अनैच्छिक और कार्डिक पेशी भी ऊपर हमने बताया अनैच्छिक होती है। ये अंगों, रेखित पेशियां जो होती हैं अंगों की इच्छा अनुसार गति प्रदान करती हैं, करने में सहायक होती हैं। जैसे कि जो रेखित पेशियां हैं हमारे अंगों की इच्छा अनुसार गति प्रदान करेंगी। जैसे कि हम सोचेंगे अगले में है हाथ पैर तथा अन्य कंकाली पेशियां उपस्थित होती हैं। हाथ का कोई हाथ से काम करना है, चलना फिरना पैरों के द्वारा, तो ये हम अपनी इच्छा के अनुसार करेंगे। ये रेखित पेशी के द्वारा होता है। अनैच्छिक पेशी का मतलब होता है जो हमारी इच्छा अनुसार नहीं होना, जैसे भोजन का पाचन, वो हमारी इच्छा अनुसार तो होता नहीं कि हम चाहे तो पच जाए, चाहे तो ना पचे। श्वसन क्रिया आदि, ये सब क्रिया, ब्लड का सर्कुलेशन, हृदय की धड़कन, ये क्या है? अनैच्छिक पेशी है, ये हमारे अनुसार नहीं चलती हैं सारी क्रियाएं। आँख की पलक झपकना, आहार नली, मूत्र वाहिनी तथा फेफड़ों में उपस्थित होते हैं। इसी तरीके से कार्डिक पेशी है जो ये भी पूरे शरीर में रक्त पहुंचाती हैं और ये हृदय की दीवारों में होती हैं। किसकी दीवारों में होती हैं? हृदय की दीवारों में होती हैं।
बच्चों, ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। चलते हैं अगले वीडियो के माध्यम से हम आपको बाकी का लेसन समझाएँगे, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा चैप्टर है, आपको एक वीडियो के माध्यम से समझ में नहीं आएगा। और यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों को शेयर करिए ताकि सभी बच्चे इस वीडियो का लाभ उठा सकें। थैंक्स.